Good morning friends, welcome to our YouTube channel Sir Abdul Sattar Khan English Grammar Lessons Framing Questions. Frame a WH question to get underlined part as its answer. उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। अगर हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये ग्रामर का एक बहुत ही अहम इंपॉर्टेंट पार्ट है। पहले देखते हैं Nihar sir is a world class coach. इसमें निहार जो नाम है उसको हमने अंडरलाइन किया है और रेड रंग में उसे यहाँ पर बताया है। तो उसका क्वेश्चन कैसे बनेगा? Who is a world class coach, यानी जो अंडरलाइन पार्ट है वो आपके आंसर में आना चाहिए और उसका क्वेश्चन बनना चाहिए। They roosted near the bushes around, यहाँ पर नियर द बुशेस अराउंड तो जो है ये जगह के लिए इस्तेमाल किया। पहला वाला आ, कौन के लिए इस्तेमाल किया था, यानी इंसान आदमी के लिए इस्तेमाल किया था। Nihar sir is a world class coach, Nihar sir एक वर्ल्ड क्लास कोच है। तो वहाँ पर उससे क्या पूछा है हमने, who is a world class coach, तो जवाब क्या रहेगा, Nihar sir is a world class coach. They roosted near the bushes around, वो घोंसला बनाते, आराम करते कहाँ पर, नियर द बुशेस अराउंड, झाड़ियों में। तो वेयर डिड दे रूस्ट, वो कहाँ पर आराम करते। अब देखिए रूस्टेड का डिड रूस्ट, ये हमने इसको डिड एक हेल्पिंग वर्ब लगाया है और इस तरीके से हमने इसका क्वेश्चन बनाया है। अगला है rules of the framing questions, इसके कुछ रूल्स है उसे समझते हैं। अब जुमले की मुनासिबत से इंट्रोगेटिव प्रोनाउन का इस्तेमाल करें। इंट्रोगेटिव प्रोनाउन कौन से है, जैसे कि how, who, where, when, what, why, whose, whom and which, how long, how far, how much, how many, ये सब क्या है, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन है, यानी इसका हम इस्तेमाल करके क्वेश्चंस बना सकते हैं। दूसरा रूल क्या है, अगर जुमला सिंपल past tense या सिंपल present tense का हो तो जवाब में क्या करेंगे हम, हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। सिंपल past tense में क्या यूज़ करते हैं, सिंपल past tense में यूज़ करते हैं डिड, और सिंपल present tense में क्या यूज़ करते हैं, डू डज का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरे भी इसमें हम हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करते हैं दूसरे सेंटेंसेस में। जुमले में ख़त कशीदा अल्फाज यानी अंडरलाइन पार्ट जो होता है को सवाल बनाते वक्त नहीं लिखना चाहिए, यानी अगर वो अगर है सवाल में अंडरलाइन पार्ट में तो वो जवाब में या क्वेश्चन में नहीं रहेंगे, जवाब में ही आएंगे। और सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और एडजेक्टिव जो है ये जो इसका ऐसा जो कुछ भी हिस्सा होता है वो अंडरलाइन पार्ट हो सकता है। चलिए अगला देखते हैं, the Seth was holidaying in Kashmir. Seth कहाँ पर छुट्टियाँ मना रहे थे, कश्मीर में। तो कश्मीर क्या है, जगह है। तो यहाँ क्या कहेंगे, where was the Seth holidaying.
तो इस तरीके से बनाएंगे। दूसरा है the news spread everywhere with the rapidity of fire, यानी जो ख़बर है ये जंगल की आग की तरह फैल गई। With the rapidity of fire, ये यानी कैसे फैली, इसका मतलब है कैसे फैली, यानी जंगल की आग की तरह। तो हम उसका सवाल आंसर कैसा बनाएंगे, यानी सवाल कैसे बनाएंगे, आंसर में with the rapidity of fire आना चाहिए। तो how, how did the news spread everywhere, तो इस तरीके से बनाएंगे। आखिरी में क्वेश्चन मार्क लगाना ज़रूरी है। He was near the sea now, अब he was near the sea now, near the sea now ये क्या है, जगह के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे, वेयर वाज ही नाउ, इस तरीके से बनाएंगे। He took the baby langur to our backyard, ये टू आवर बैकयार्ड ये क्या है, ये भी एक जगह है। Where did he take the baby langur, अब यहाँ टुक इस्तेमाल किया था, वो वर्ब का सेकंड फॉर्म था, तो डिड और टेक यूज़ किया है, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और हेल्पिंग वर्ब डिड का यूज़ किया है। कुछ और एग्जाम्पल लेंगे, some more examples. Ramlal placed the bundle at the bridegroom's feet. Ramlal ने जो बंडल था, यानी आमतौर पर ये नोटों के बंडल, ये भोली जो हमारा इस टेक्स्ट बुक का चैप्टर है उसमें से लिया गया है। उसका जो कैरेक्टर है रामलाल, वो भोली का फादर है, उसका यहाँ पर जिक्र है। Ramlal placed the bundle at the bridegroom's feet, यानी दूल्हे के कदमों में उसने नोटों के बंडल रख दिए थे। Where did Ramlal place the bundle, तो यहाँ at the bridegroom's feet ये जगह के लिए इस्तेमाल किया गया है, इसलिए वेयर यूज़ करेंगे, यानी रामलाल ने बंडल कहाँ रखा। उसके बाद है Bishambar raised the garland to place it round the bride's neck. अब ये भी भोली में का ही है। Bishambar raised the garland, Bishambar ने जो माला है गले में डालने के लिए, दुल्हन के गले में डालने के लिए उठाई। अब ये काय के लिए उठाई थी, तो यहाँ पर क्यों उठाई थी उसका जवाब आना चाहिए, इसलिए हम वाई इस्तेमाल किया है। Why did Bishambar raise the garland, यानी बिशंबर ने आ, माला क्यों उठाई थी। The flower comes to life only for a day, ये अल्केमी ऑफ नेचर में का है। The flower comes to life only for a day, यानी फूल एक ही दिन के लिए खिलता था। ओनली फॉर अ डे यानी कि कितने वक्फे के लिए था। यहाँ हम इस्तेमाल करेंगे how long. How long does the flower come to life, ये कम्स है तो इस वास्ते डज इस्तेमाल किया है, और आगे हमने डज के साथ में कम यूज़ किया, कम्स यूज़ नहीं किया। How long does the flower come to life. चौथा है we saw the spread of the majestic ocean. Saw यानी वर्स्ट वर्ब का सेकंड फॉर्म, द स्प्रेड यानी फैला हुआ। अब ये फैला हुआ क्या है, मैजेस्टिक ओशन है। तो what did we see of the majestic ocean, यानी उसके वो वसात फैलाव जो है वो देखा। ये हिज फर्स्ट फ्लाइट में का है। What did we see of the majestic ocean. All the great religions teach us to care for our children. ये अंडरलाइन पार्ट क्या है? To care for our children, यानी हमें क्या सिखाता है? To care for our children. तो यहाँ इस्तेमाल क्या करेंगे? What. What do all the great religions teach us, तमाम के तमाम ग्रेट रिलीजन्स हमें क्या सिखाते हैं। अभी एक्सरसाइज फॉर प्रैक्टिस है, ये पांच और सेंटेंसेस दिए हैं और ये इसे आपने सॉल्व करना है। Meena was an L I C officer, तो इसे कैसे बनेगा? Who was an L I C officer. The writer was standing near Akbar Ali's. Where was the writer standing, इस तरीके से बनेगा। R K Narayan is responsible for many of the outstanding literary works. R K Narayan is responsible for many of the outstanding literary works. Swami is a mischievous and talkative little kid. Doctor Hawking is a very humble man. इसके आंसर्स आप हमें कमेंट में भी बता सकते हैं। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।